हेलो दोस्तों, मैं अर्जुन राजपुरोहित और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अमेज़न के जो seller flex साइट होती है वहाँ पे ऑर्डर जो है वो कैसे प्रोसेस कर सकते हैं, क्या order processing की जो है वो स्टेप्स रहती है, क्या order processing का जो है वो प्रोसीजर रहता है, ताकि वो जो नए सेलर हैं जो seller flex में जिन्होंने ऑप्ट इन किया है और जिनको नहीं पता कि भाई ऑर्डर प्रोसेस जो है वो उन्हें कैसे करनी है, उनको जो है वो हेल्प मिल पाए। और जो ऐसे सेलर्स हैं जो seller flex में ऑप्ट इन करना चाहते हैं या फिर seller flex में जो है वो आना चाहते हैं तो उनको भी पता चल जाए कि भाई seller flex में order processing जो है वो कैसे होती है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को बिना किसी तरीके। दोस्तों तो सबसे पहले जैसे ही हम seller flex के पैनल पे लॉगिन करते हैं, वहाँ पे हमें यहाँ पे देखिए तीन चीज़ें दिखाता है। ऑर्डर हो गया, उसके बाद में इन्वेंट्री हो गया, उसके बाद में ट्रांसफ़र हो गया। दोस्तों ऑर्डर्स के अंदर जो है वो हमें ऑर्डर प्रोसेस करने रहते हैं। यहाँ पे तीन स्टेप में हमारे जो ऑर्डर है वो प्रोसेस होते हैं। सबसे पहला होता है पिक, उसके बाद में होता है पैक और उसके बाद में ऑप्शन आता है शिप का। दोस्तों अगर हम यहाँ पे चेक करें ना तो हमें देखिए यहाँ पे दिखा रहा है ऑर्डर समरी। जैसे ही हम ऑर्डर समरी पे क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे जो भी डेट है उसके लिए जो भी ऑर्डर्स हमारे आज नए ऑर्डर आए हैं वो ऑर्डर्स, जो ऑर्डर हमने पैक कर दिए हैं वो ऑर्डर, जो ऑर्डर हमारे शिप हो गया, सबकी डिटेल्स जो है वो हमें यहाँ पे दिखा देता है। जैसे हम यहाँ पे चेक करें ना तो शिप आउट टाइम हमें यहाँ पे बता रहा है दो बजे का, जिसमें अभी 21 घंटे और 19 मिनट बाकी है। ये कल की डेट के लिए मैंने निकाल के रखा हुआ है एक मार्च के लिए। तो मतलब कि कल एक मार्च को दो बजे तक मुझे ये जो ऑर्डर है ये सारे के सारे पैक करने हैं। ये मेरा शिप आउट टाइम है। और यहाँ पे अगर हम चेक करेंगे तो नए ऑर्डर जो है वो 23 ऑर्डर्स जो है वो नए आए हैं। यहाँ पे 25 ऑर्डर ऐसे हैं जिनकी मैंने पिक लिस्ट जो है वो क्रिएट करके रखी है। पिक लिस्ट क्या होती है, कैसे क्रिएट होती है, वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। 21 ऑर्डर ऐसे हैं जो मैंने ऑलरेडी जो है वो शिप कर दिया, मतलब कि भेज दिए हैं। और टोटल ऑर्डर्स की अगर हम बात करें तो टोटल इस पर 71 ऑर्डर्स जो है वो है, जिनमें से 23 नए हैं, 25 की पिक लिस्ट जो है वो जनरेट हो गई है और 21 मैंने ऑलरेडी शिप कर दिया। अभी मैं आपको बताता हूँ कि पिक लिस्ट क्या होती है। तो कि सबसे पहले हमें जो प्रोसेस फॉलो करनी होती है वो होती है पिक की। तो हम पिक के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए टुमारो में मन, मतलब मंडे एक मार्च को 23 ऑर्डर्स ऐसे हैं जो पिक करने बाकी हैं। देखिए कोई भी ऑर्डर पहले हमें सबसे पहले पिक करने होते हैं, एक पिक लिस्ट जनरेट होती है। पिक लिस्ट के अंदर पूरी डिटेल होती है कि भी कौन सा प्रोडक्ट है, उसका एफ एन एस के यू क्या है, उसकी कितनी क्वांटिटी के जो ऑर्डर है वो हमें मिले हैं। तो वो पूरी पिक लिस्ट होती है, वो पिक लिस्ट हमें पिक प्रिंट करनी होती है और प्रिंट करने के बाद उस पिक लिस्ट के अकॉर्डिंग हमें सारे प्रोडक्ट्स जो है वो निकालने होते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले पिक लिस्ट को प्रिंट करने के लिए हमें जो पिक लिस्ट है वो एक्टिवेट करनी होती है। जैसे मान लीजिए कि इस पिक लिस्ट के अंदर अभी तक 23 ऑर्डर्स जो है वो आए हैं, तो मैं यहाँ से इसको एक्टिवेट अगर कर देता हूँ तो ये जो पिक लिस्ट है वो एक्टिव पिक लिस्ट में चली जाएगी। हम यहाँ पे जाते हैं तो देखिए एक्टिव पिक लिस्ट में दो पिक लिस्ट जो है वो हमें यहाँ पे दिखा रहा है, जिसमें से एक 25 ऑर्डर्स की पिक लिस्ट थी जो मैंने एक घंटे पहले जो है क्रिएट की थी और एक 23 ऑर्डर की पिक लिस्ट है जो हमने अभी क्रिएट की है। अब हमें क्या करना होगा, हमें एक इस पिक लिस्ट को जो है वो प्रिंट करना होगा। जैसे ही हम पिक लिस्ट को यहाँ से प्रिंट करेंगे, हमारे प्रिंटर से पिक लिस्ट का जो है वो प्रिंट आउट हमें मिल जाएगा, जिसमें सारी की सारी डिटेल होगी और उस पिक लिस्ट के अकॉर्डिंग हम जो है अपने प्रोडक्ट्स जो भी रिस्पेक्टिव बिन है या फिर जहाँ पे भी हमारे प्रोडक्ट्स जो है वो रखे हुए हैं, वहाँ से हम अपने प्रोडक्ट्स जो है वो कलेक्ट करेंगे। तो पहले इस पिक लिस्ट के अकॉर्डिंग हम 25 ऑर्डर जो है या फिर 25 प्रोडक्ट्स जो है वो अपने वो कलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही हम अपने प्रोडक्ट कलेक्ट कर लेते हैं पिक लिस्ट के अकॉर्डिंग, उसके बाद में उन ऑर्डर्स को पैक करने का प्रोसेस जो है वो शुरू होता है। तो उसके बाद में हम जाते हैं पैक वाले ऑप्शन पे। जैसे ही हम पैक वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है स्कैन और इंटर पिक टास्क आईडी का। तो जो भी हमारी पिक लिस्ट है उसके ऊपर एक बारकोड बना रहता है, जिस पिक टास्क आईडी जो है वो छपी रहती है। तो मैन्युअली हम यहाँ पे पिक टास्क आईडी एंटर कर सकते हैं या फिर हम डायरेक्टली पिक लिस्ट को जब स्कैन करेंगे तो यहाँ पे, तो अब यहाँ पे देखिए जैसे मैंने ये पिक टास्क आईडी डाल दी और यहाँ पे पैक प्रोसेस का ऑप्शन, पैक प्रोसेस हमें दिखाने लगा। 25 में से जीरो ऑर्डर हमने अभी तक पैक किए हैं। जैसे जैसे हम ऑर्डर पैक करते जाएंगे वैसे वैसे हमें यहाँ पे दिखाता जाएगा कि भाई आपने कितने ऑर्डर जो है वो पैक कर दिए हैं। अब क्या करेंगे, सबसे पहले हम हमने जो भी प्रोडक्ट कलेक्ट किए हैं, ये 25 प्रोडक्ट्स जो हमने कलेक्ट किए हैं, इनको वन बाय वन उठाएंगे और इनको स्कैन करेंगे। इनके ऊपर जो एफ एन एस के यू का बारकोड लगा हुआ है उसको स्कैन करेंगे। तो जैसे मान लीजिए हमने सबसे पहले वाले प्रोडक्ट को स्कैन किया, यहाँ पे आ गया कि इस प्रोडक्ट की कितनी क्वांटिटी जो है वो कस्टमर ने ऑर्डर की है। इस प्रोडक्ट की एक ही क्वांटिटी जो है वो कस्टमर ने ऑर्डर की है। अगर इससे ज़्यादा क्वांटिटी कोई कस्टमर ऑर्डर करता है तो वो यहाँ पे दिखा देगा, तो हमें पता चल जाएगा कि इस ऑर्डर में और कोई दूसरा प्रोडक्ट भी जो है वो हमें डालना है। अब जैसे ही हम इसको स्कैन करते हैं, एक इनवॉइस जो है वो प्रिंट होती है। इनवॉइस जो है वो हमें पैकिंग करते टाइम बॉक्स के अंदर डालनी होती है। तो हम सबसे पहले अपने प्रोडक्ट को पैक करेंगे, इसके अकॉर्डिंग देखेंगे कि भाई कौन से बॉक्स में हमें जो है वो इसको डालना है प्रोडक्ट के साइज़ के अकॉर्डिंग। प्रोडक्ट के साइज़ के अकॉर्डिंग जब हम इसको पैक कर देते हैं बॉक्स के अंदर, उसके बाद में हमें यहाँ पे बॉक्स के ऊपर जो बारकोड दिया गया होता है उसको स्कैन करना होता है। यहाँ पे देखिए रिकमेंडेड बॉक्स टाइप भी लिखा है कि एन पी सिक्स जो बॉक्स है उसके अंदर हमें पैक करना है। अगर एन पी सिक्स में अगर हम नहीं पैक करना चाहते तो हम यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं कि भाई हमें कौन से बॉक्स में जो है वो इसको डालना है। जिस भी बॉक्स में हम इसको पैक करते हैं, बॉक्स के बहुत सारे नंबर रहते हैं, हर बॉक्स का एक अलग कोड जो है वो असाइन किया होता है। जैसे एन पी सिक्स हो गया, एन पी सेवन हो गया, ये पॉली बैग के लिए है, उसके बाद में एन टी वन हो गया, एन टी टू हो गया, ये फोल्डर बॉक्स के लिए है। तो जिस भी बॉक्स में हम इसको पैक करते हैं प्रोडक्ट को, वो बॉक्स का जो बारकोड है वो हम यहाँ पे स्कैन करेंगे या फिर बॉक्स का जो भी नाम है वो हम यहाँ पे टाइप कर देंगे। तो दोस्तों जैसे ही हमने यहाँ पे असाइन किया इसको कि भी हमने इसको इस पर्टिकुलर बॉक्स में जो है या फिर इस पर्टिकुलर पॉली बैग में पैक किया है, तो हमारे प्रिंटर से ऑटोमेटिकली जो है वो शिपिंग लेबल जनरेट हो जाता है। वो शिपिंग लेबल जो है वो हमें प्रोडक्ट के जिसमें भी हमने पैक किया उस बॉक्स के ऊपर या पॉली बैग के ऊपर हमें लगाना होता है। शिपिंग लेबल लगाने के बाद में हमें यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है स्कैन डिलीवरी लेबल। तो शिपिंग लेबल या फिर डिलीवरी लेबल के ऊपर जो भी ट्रैकिंग नंबर रहता है हमें उसको स्कैन करना होता है और जैसे ही हम उसको स्कैन करते हैं हमारा ऑर्डर जो है वो पैक हो जाता है। ये देखिए हमारा एक ऑर्डर जो है 25 में से वो पैक हो चुका है। ठीक इसी तरीके से हम one by one one by one जो है वो सारे ऑर्डर्स पैक करेंगे इस पर्टिकुलर पिक लिस्ट के। उसके बाद में हम जो है वो दूसरी पिक लिस्ट के ऑर्डर्स जो है वो प्रोसेस करना शुरू कर देंगे। और अगर मैं आपको यहाँ पे अगर ऑर्डर समरी में जाके दिखाऊँ दोबारा एक तारीख के लिए, तो यहाँ पे देखिए जो हमने अभी एक ऑर्डर पैक किया था वो अभी पैक्ड स्टेटस में आ गया है। जैसे ही हम ये 47 ऑर्डर्स को पिक लिस्ट के अकॉर्डिंग पैक कर देंगे तो सारे के सारे यहाँ पे पैक्ड स्टेज में आ जाएंगे। और उसके बाद में बात करें अगर शिप की, तो जैसे ही हमारे ऑर्डर पैक हो जाते हैं हमें दो बजे से पहले जो है वो ऑर्डर पैक करने रहते हैं। यहाँ पे सीपीटी टाइम जो है वो टू पीएम का दिखा रखा है। तो जैसे ही सारे ऑर्डर हमारे एक बार पैक हो जाएंगे उसके बाद में अमेज़न की टीम से जो भी पर्सन है वो पिकअप के लिए आएंगे और वो अपने जो भी ऑर्डर हैं वो हमारे यहाँ से स्कैन करके कलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही वो ऑर्डर कलेक्ट करेंगे उसके बाद में ऑटोमेटिकली जो है वो शिप्ड स्टेज में चले जाएंगे। हमें इसमें कुछ नहीं करना होता है। जैसे ही वो यहाँ से स्कैन करके ऑर्डर पिकअप करके लेके जाएंगे वो ऑटोमेटिकली शिप्ड स्टेज में जो है वो आ जाएंगे। हम यहाँ से भी चेक कर सकते हैं कि भी हमारे ऑर्डर जो है वो शिप हुए हैं कि नहीं हुए हैं। अगर हम यहाँ पे चेक करें पिछले दिन के लिए, तो यहाँ पे देखिए टोटल हमने जो है 48 ऑर्डर्स जो है वो पैक किए थे, जिनके अंदर 47 ऑर्डर जो है वो हमारे शिप हो चुके हैं। मतलब कि उन्होंने पिकअप कर लिया अमेज़न की टीम की तरफ से। एक ऑर्डर जो है वो किसी कारण की वजह से पिकअप नहीं हो पाया, जो अगले दिन जो है वो पिकअप हो जाएगा। और आप ये चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए कि सारे ऑर्डर जो है वो शिप हो जाने चाहिए। ये एक ऑर्डर जो रह गया है वो जैसे मान लीजिए ये सत्ताईस फरवरी है तो उसका सीबीटी टाइम आगे का था, मतलब तीन या चार या पाँच मार्च का, तो वो रह भी गया तो कोई इशू नहीं है। लेकिन सत्ताईस फरवरी का अगर कोई ऑर्डर यहाँ पे रह जाता है अनशिप्ड में तो उसमें अपनी सेलर मैट्रिक्स जो है वो ख़राब हो सकती है। तो इस चीज़ का जो है वो खास तौर पे ध्यान रखिए, जितने भी ऑर्डर आपने पैक किए हैं वो सारे के सारे शिप जो है वो हो जाने चाहिए। और जो भी अपना सीपीटी टाइम है, जैसे यहाँ पे दो बजे का टाइम है तो दो बजे से पहले जो है वो पैक हो जाने चाहिए।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। बाकी E-Commerce से रिलेटेड Videos के लिए आप जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।